नमस्कार दोस्तों, एक बार जब मैं बहुत छोटा था तो हमारे घर की किचन में कुकर फट गया और कुकर जब फटा तो किचन में बहुत सारी चीज़ें टूट फूट गईं, मतलब बहुत नुकसान हुआ। मम्मी क्योंकि उस वक्त बाई चांस किचन में नहीं थी, इसलिए बाल बाल बच गईं। इस घटना के बाद पापा ने काफ़ी कारणों का पता लगाया कि आखिर कुकर क्यों फटता है। जैसे कि कुकर की सीटी जो है, अगर उसमें काफ़ी कचरा जमा हुआ हो, उसको रोज़ रोज़ ठीक से साफ़ न किया जाए तो कुकर फटने के चांस काफ़ी बढ़ जाते हैं। तो इस घटना के बाद में घर में सब लोगों ने इस बात का ख्याल रखा, ख़ास तौर पर कि कुकर की सीटी साफ़ रहे। और भी तमाम उपाय कुकर को फटने से बचाने के लिए जो किए जा सकते हैं वो हम लोग करने लगे और तब से लेकर आज तक कोई ऐसा एक्सीडेंट दोबारा नहीं हुआ है। कहने का मतलब यह है कि दुर्घटनाएं हमारे घर के अंदर भी होती रहती हैं और हमारे समाज में भी होती रहती हैं। अब हम उन दुर्घटनाओं को किस नज़रिए से देखते हैं, उन दर, उन दुर्घटनाओं के कारणों की समीक्षा कैसे करते हैं, उसके लिए कौन दोषी है कौन नहीं है, इसको हम कैसे तय करते हैं, कैसे हम इस पूरी दुर्घटना को देखते हैं, कैसे उसकी समीक्षा करते हैं, इस सब पर यह तय होता है कि आगे से वे दुर्घटनाएं होंगी या नहीं होंगी, अगर होंगी तो कम होंगी या ज़्यादा होंगी, और अगर कम हो या ज़्यादा हों तो उनमें जान माल की हानि को किस हद तक रोका जा सकता है, कैसे रोका जा सकता है। ये सारी बातें इस बात पर तय होती हैं कि हम दुर्घटनाओं को कैसे देखते हैं। कल हमारे mathura में एक भयानक दुर्घटना हुई। पुराने बस अड्डे पर एक बस खड़ी हुई थी, वो अलीगढ़ जाने के लिए बिल्कुल तैयार थी और उसमें यात्री पूरी तरह से बैठ चुके थे, भर चुके थे। तभी अचानक बस में आग लग गई। बस में आग लग जाने के कारण बहुत सारे यात्री उसमें से निकल निकल कर भाग गए, लेकिन एक यात्री उसमें फंसा रह गया और आग में जल जाने से उसकी मृत्यु हो गई। इस घटना के बाद एक video बहुत लोगों के सामने आया जिसमें एक लड़का जलती हुई बस की video बना रहा है और उस शख्स की भी video बना रहा है जो खिड़की में से बाहर निकलने की कोशिश कर रहा था लेकिन निकल नहीं पा रहा था और आखिरकार उसी बस में जलकर जिसकी मृत्यु हो गई। जैसा कि मैंने कहा कि दुर्घटना के बाद में लोगों की प्रतिक्रियाएं आती हैं, तो प्रतिक्रियाएं आई इस दुर्घटना पर लोगों की, और दो सबसे ज़्यादा प्रतिक्रियाएं जो देखने को मिली वो ये, एक कि उस शख्स पर और उस जैसे उन तमाम शख्सों पर लोगों का गुस्सा बहुत ज़्यादा था जो जलती हुई बस का video बना रहे थे। बेशक ये बड़े ही शर्म की बात थी कि कोई व्यक्ति जल रहा है, उसकी जान जा रही है और आप video बना रहे हैं, ये बहुत ही निर्लज्जता का काम था। और दूसरी जो सबसे ज़्यादा प्रतिक्रिया देखने को मिली वो ये देखने को मिली कि लोग driver और conducter को कड़ी से कड़ी सज़ा देने की मांग कर रहे थे। उनका कहना था कि बस में आग लगने की बड़ी वजह यह थी कि कोई ऐसा सामान बस में रखा हुआ था इंजन के पास ही जो ज्वलनशील था, और बस में यह सामान आया कहाँ से? दरअसल होता यह है कि कई बार बस के driver और conducter कुछ ऐसे सामान को बस में रखवा लेते हैं जिसको दूसरी जगह पर वे उतार देते हैं। मतलब एक तरह से पार्सल को एक शहर से दूसरे शहर, एक जगह से दूसरे शहर ढोने का काम भी बस के driver और conducter करते हैं, और इसके बदले वे ऐसा सामान देने वाले व्यक्ति से कुछ पैसे ले लेते हैं। तो लोगों ने कहा कि driver और conducter को ज़रूर सज़ा मिलनी चाहिए क्योंकि उनके लालच की वजह से ये जान गई है और बस में आग लगी है। मैं इस सब को कुछ अलग नज़र से देखता हूँ। जैसे कि उस शख्स की बात करें जिसने जलती हुई बस का video बनाया। आखिर इतना संवेदनहीन क्यों था वो युवक, या उस जैसे युवक या युवतियां इतने संवेदनहीन क्यों होते हैं? इसका पता ज़रूर लगाया जाना चाहिए। इसका कारण क्या है? ठीक है, सीधे-सीधे तौर पर सामने-सामने तो हमें वो लड़का या उस तरह के लोग दोषी दिखाई देते हैं, लेकिन इसके मूल में कुछ और है। हमारे समाज में दरअसल एक बीमारी फैल गई है और वो बीमारी है सेंसेशनल वीडियोस बनाओ, उनको सोशल मीडिया पर अपलोड करो और सोशल मीडिया पर इस तरह के वीडियोस अपलोड करने से खूब सारे लाइक्स बटोरो, शेयर्स बटोरो, कमेंट्स बटोरो, जिससे कि आपकी लोकप्रिय होने की जो एक प्यास है वो बुझ जाए। हज़ारों लोग, करोड़ों लोग, अनेकों नौजवान जिनको कोई पूछता नहीं है, जिनकी कोई अहमियत नहीं है इस समाज के अंदर, उनकी कला को कोई तवज्जो नहीं मिलती, उनके स्किल्स को कोई तवज्जो नहीं मिलती, उनको कोई सम्मानजनक रोज़गार नहीं मिलता है, वो नौजवान, उनको कोई अच्छी शिक्षा नहीं मिलती है किसी बेहतरीन यूनिवर्सिटी में, तो उनको अपने आप को दिखाने का एक चस्का होता है, एक चाव होता है। हर व्यक्ति के अंदर ये महत्वाकांक्षा होती है, ये लोकेशना होती है, और उस लोकेशना को शांत करने के लिए इस तरह के सेंसेशनल वीडियोस बनाए जाते हैं। यानी अगर इस तरह के नौजवानों को ढंग की शिक्षा, ढंग के रोज़गार मिल जाएं तो मैं गारंटी देता हूं कि ऐसे सेंसेशनल, अ, सनसनीखेज जो वीडियोस हैं उनको अपलोड करने की प्रवृत्ति कम होगी। सेंसेशनल वीडियोस को यानी सनसनीखेज वीडियोस को हमारे समाज में प्रचलित करवाने का काम न्यूज़ चैनल्स ने बहुत किया है। वो ऐसा इसलिए करते हैं ताकि उनकी टीआरपी बढ़े, ज़्यादा से ज़्यादा लोग उनके न्यूज़ चैनल्स को देखें। जितने ज़्यादा लोग उनके चैनल को देखेंगे उतने ज़्यादा महंगे महंगे विज्ञापन उनको बड़ी-बड़ी कंपनियों से मिलेंगे, और बड़ी-बड़ी कंपनियां अपना विज्ञापन इसलिए देंगी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उनका माल खरीदें। तो उन बड़ी-बड़ी कंपनियों को उससे मिलेगा बहुत सारा मुनाफा। उस मुनाफे में से एक हिस्सा जाएगा बड़े-बड़े नेताओं को। तो मुनाफा एक बहुत बड़ी वजह है सेंसेशनल वीडियोस के पीछे, इसको समझने की ज़रूरत है। अगर मुनाफे की व्यवस्था पर चोट कर दी जाए तो डेफिनेटली सेंसेशनल वीडियोस बनाने का जो चस्का है वो कम हो जाएगा या हो सकता है कि ख़त्म ही हो जाए।
इसी तरह मैं ड्राइवर्स और कंडक्टर्स की बात करता हूँ। ड्राइवर और कंडक्टर आखिर पार्सल ढोने का काम क्यों करते हैं? वे ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि उन लोगों को ढंग की तनख्वाहें नहीं मिलती हैं। अधिकांश जो रोडवेज़ कर्मचारी हैं वे संविदा पर काम करते हैं, ठेके पर काम करते हैं। सात सात आठ आठ हज़ार रुपये पर मंथ की उनको तनख्वाह मिलती है। एक ऐसी महंगाई के ज़माने में जबकि कम से कम चालीस पचास हज़ार रुपये महीने कमाने वाले परिवार में भी ऐसा लगता है कि पैसे की कमी है, तब अगर किसी को सात आठ हज़ार रुपया मिल रहा हो तो आखिर वो ऊपरी कमाई क्यों ना करना चाहेगा। बीस बीस तीस तीस रुपया लेकर अपना घर चलाने की जुगत में ये ड्राइवर्स और कंडक्टर्स जो ठेके पर और संविदा पर काम करते हैं, ऐसे पार्सल्स को ढोते हैं। तो सरकार को चाहिए कि अच्छी नौकरियां, सम्मानजनक नौकरियां, ज़्यादा से ज़्यादा नौकरियां ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को दें। रोज़गार में, रोडवेज़ में जो लोग काम करते हैं उनको अच्छी सम्मानजनक नौकरी अगर मिले, अच्छी तनख्वाह मिले, तो मैं शर्त लगा सकता हूं कि वे इस तरह का काम नहीं करेंगे। लेकिन सरकारें ऐसा क्यों नहीं करती हैं? क्यों रोडवेज़ कर्मचारियों को या तमाम सरकारी विभागों में संविदा पर वे लोगों को क्यों रखती हैं और क्यों उनको कम से कम तनख्वाहें दी जाती हैं? ऐसा इसलिए होता है ताकि हमारे समाज के अंदर अगर पक्की नौकरियां कम से कम होंगी, सरकारी नौकरियां कम से कम होंगी, सम्मानजनक रोजगार के अवसर कम से कम होंगे, तो बहुत सारे लोगों को नौकरियां नहीं मिलेंगी और वे बहुत सारे लोग बेरोजगारों की एक फ़ौज बना देंगे। एक ऐसी फ़ौज होगी जिसमें से हर इंसान को पता होगा कि हमारे बीच में एक कंपटीशन है, नौकरियां कम हैं और हम सब लोगों की संख्या बहुत ज़्यादा है, इसलिए फाइट करते रहो, चाहे कम से कम तनख्वाह पर भी कोई भी नौकरी मिल जाए ले लो। तो कम से कम तनख्वाह का सिस्टम बनाए रखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बेरोजगार बना के रखा जाता है। सरकार क्यों करती है ऐसा? ऐसा इसलिए करती हैं क्योंकि ये बहुत सारे बेरोजगार जो लोग होते हैं, बड़े-बड़े पूंजीपतियों के यहाँ जब काम करने जाते हैं तो बड़े-बड़े पूंजीपति, बड़ी-बड़ी इंडस्ट्री के लोग, मालिक उनको बहुत कम-कम तनख्वाहें देते हैं और बहुत कम तनख्वाह देने से पूंजीपति के पास में, कंपनी के मालिक के पास में बहुत सारा मुनाफा आता है और उस मुनाफे में से एक कमीशन, एक कट जाता है बड़े-बड़े नेताओं को, मंत्रियों को। तो बड़े-बड़े मंत्री, बड़े-बड़े पूंजीपति अपने मुनाफे की खातिर बहुत सारे लोगों को रोज़गार नहीं देते हैं या जिनको रोज़गार मिलता है उनको बहुत कम तनख्वाहें देते हैं। ये एक बड़ी वजह है कि रोडवेज़ कर्मचारी पार्सल्स ढोने का काम करते हैं। अगर बहुत सारे लोगों को अच्छे-अच्छे रोज़गार मिल जाएंगे तो रोडवेज़ कर्मचारी इस तरह के पार्सल्स ढोना बंद कर देंगे। इसके अलावा और भी तो कई वजह हैं इस एक्सीडेंट की, जैसे कि उस बस के अंदर कोई फायर एक्सटिंग्विशर नहीं था, उसका जो इमरजेंसी गेट था वो ख़राब था, खुल नहीं सका। और अगर बस के अंदर फायर एक्सटिंग्विशर नहीं था तो कम से कम पुराने बस अड्डे पर ही होता, वहाँ कोई टीम होती जो इस तरह के एक्सीडेंट्स के समय पर कोई काम आती, लेकिन वो टीम भी नहीं थी। ऑक्सीजन आग बुझाने के लिए कोई यंत्र वहाँ पर मौजूद नहीं थे। तो असल में क्या है कि इस तरह की तमाम सुरक्षा के उपाय करने के लिए बहुत सारे लोगों को डिप्लॉय करना पड़ता है, उनको नौकरी देनी पड़ती है। और मैंने फिर आपको बताया कि सरकारें नौकरी क्यों नहीं देती हैं, क्योंकि ने-, नेताओं को, मंत्रियों को, पूंजीपतियों को बहुत सारा मुनाफा खाना होता है। कम लोगों को अगर नौकरियां दी जाएं, ज़्यादा से ज़्यादा बेरोजगारों की फ़ौज बना के रखी जाए, तो उससे मुनाफा तय होता है मंत्रियों का, नेताओं का और पूंजीपतियों का। तो मेरे हिसाब से इस बस के जलने के पीछे सबसे बड़ी वजह अगर कोई है तो वो है मुनाफे पर टिकी हुई व्यवस्था। एक ऐसी व्यवस्था जिसमें हर व्यक्ति मुनाफा कमाना चाहता है और जो जितने बड़े ओहदे पर बैठा होता है, जिसकी हैसियत जितनी ज़्यादा होती है, वो उतना ही ज़्यादा मुनाफा ले पाता है। मुनाफे पर टिकी हुई इस व्यवस्था को बोलते हैं capitalism, यानी कि पूंजीवाद। और जो व्यवस्था मुनाफे पर टिकी हुई व्यवस्था के ठीक उलट है, यानी जो कहती है कि कोई मुनाफे का स्रोत होना ही नहीं चाहिए, मुनाफा कमाने का कोई सिस्टम ही नहीं होना चाहिए, सब लोग जो भी काम करें वो इसलिए करें क्योंकि समाज को चलाना है, अपनी उनकी एक जिम्मेदारी हो, एक उनका काम हो समाज को चलाए रखने में, बेहतर तरीके से चलाने में, रोटी, कपड़ा, मकान, शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, सुरक्षा, इनका बंदोबस्त करने के लिए लोग काम करें, अपनी स्वेच्छा से काम करें, ऐसी व्यवस्था को communism बोलते हैं। लेकिन हमारे देश के जो प्रधानमंत्री हैं उन्होंने हाल ही में अभी communism को एक खतरनाक विचारधारा बताया। ऐसा उन्होंने क्यों बताया? इसलिए बताया ताकि आम जनता जो है वे इस तरह की ख़राब गाड़ियों में जलकर मरने के लिए मजबूर हो जाएं और काशी विश्वनाथ कॉरिडोर के बनने पर बहुत खुश हों, अयोध्या के राम मंदिर बनने पर बहुत खुश हों, मंदिर मस्जिद के नाम पर आपस में लोग उलझे रहें, अपनी ज़रूरतों की, ऐसी बुनियादी ज़रूरतों की जो आवाज़ है वो कभी उठाएं ही नहीं। इसके लिए एक व्यवस्था बना रखी है जिस व्यवस्था को पूंजीवादी व्यवस्था कहते हैं, जिस व्यवस्था को आज की दौर में हमारे भारत देश के अंदर हम फासिस्ट व्यवस्था कह सकते हैं, फासिस्ट शासन कह सकते हैं, उसको मोदी जी उसका प्रतिनिधित्व करते हैं और उसके ठीक उलट सबके लिए सुरक्षा, सबके लिए समान संसाधनों की उपलब्धता सुनिश्चित करने वाली जो व्यवस्था है जिसे communism बोलते हैं, उसे मोदी जी खतरनाक विचारधारा बताते हैं। हमारे लिए ऐसी व्यवस्था देकर मोदी जी और उन जैसे तमाम नेता अपने लिए दुनिया जहान की सुख सुविधाएं और ऐशो आराम बटोर लेते हैं। मोदी जी की अपनी खुद की जो गाड़ी है, जो अभी हाल ही में उन्होंने ख़रीदी है, वो करोड़ों रुपए की गाड़ी ऐसी है जिसमें न तो आग लग सकती है, न किसी गोली से उसका कुछ हो सकता है, न वो बम से फोड़ी जा सकती है, न लाठी डंडों से पत्थरों से उसे तोड़ा जा सकता है। ऐसा ही उनका हवाई जहाज़ है, साढ़े आठ हज़ार करोड़ रुपए का उनका हवाई जहाज़ है, उसमें भी इस तरह की कोई दुर्घटना नहीं हो सकती, आग नहीं लग सकती, और अगर लग भी जाए किसी तरह से तो उनको बचाने के तमाम इंतज़ाम हैं। लेकिन हम लोगों के लिए आग में झुलस कर मरने के तमाम अवसर ऐसे नेता हमेशा उपलब्ध रखते हैं। अब आपको तय करना है कि आपको कौन सी व्यवस्था ज़्यादा ठीक लगती है, communism की व्यवस्था या फिर पूंजीवाद की व्यवस्था, मोदी जी की व्यवस्था। मैं आपको इस video में अब इस सवाल के साथ ही छोड़ देता हूं। शुक्रिया।